Chdiya ki pareshani, sakaratmk soch। कैसोरी चिड़िया को बचपन से ही बाकी चिड़िया के बच्चे चिढ़ाते थे। कोई कहता, जब तू उड़ नहीं सकती तो चिड़िया किस काम की। तो कोई उसे ऊपर पेड़ की डाल पर बैठकर चिढ़ाता कि अरे कभी हमारे पास भी आ जाया करो, जब देखो तब जानवरों की तरह नीचे धर चरती रहती हो। ऐसा बोलकर सब के सब खूब हंसते। कैसोरी चिड़िया शुरू शुरू में इन बातों का बुरा नहीं मानती, लेकिन किसी भी चीज़ की सीमा नहीं होती है। बार बार चिढ़ाने से उसका दिल टूट गया। वह उदास बैठकर गई। आसमान की तरफ देखते हुए बोली, हे ईश्वर, तुमने मुझे चिड़िया क्यों बनाया? और बनाया तो बनाया, पर मुझे उड़ने की काबिलियत क्यों नहीं दी? देखो, सब मुझे कितना चिढ़ाते हैं। अब मैं यहाँ एक पल भी नहीं रह सकती। मैं इस जंगल को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर जा रही हूँ। और ऐसा कहते हुए कैसोरी चिड़िया आगे बढ़ गई। अभी वो कुछ देर कुछ दूर गई थी कि पीछे से एक भारी भरकम आवाज़ आई, रुको कैसोवरी, तुम कहाँ जा रही हो? कैसोवरी ने आश्चर्य से पीछे मुड़कर देखा। उसे खड़ा जामुन का पेड़ उससे कुछ कह रहा था। कृपया तुम यहाँ से मत जाओ, हमें तुम्हारी ज़रूरत है। पूरे जंगल में हम सबसे अधिक तुम्हारी वजह से ही फल फूल पाते हैं। वो तुम ही हो जो अपनी मजबूत चोंच से फलों को अंदर तक खाती हो और हमारे बीजों को पूरे जंगल में बिखेरती हो। हो सकता है बाकी चिड़िया के तुम मायने ना रखती हो, लेकिन हम पेड़ों के लिए तुमसे बढ़कर कोई दूसरी चिड़िया नहीं है। मत जाओ, तुम्हारी जगह और कोई नहीं ले सकता। पेड़ की बात सुनकर कैसोरी चिड़िया को जीवन में पहली बार एहसास हुआ कि वो इस धरती पर बेकार में मौजूद नहीं है। भगवान ने उसे एक बेहद ज़रूरी काम के लिए भेजा है और सिर्फ बाकी चिड़ियों की तरह न उड़ पाना कहीं से उसे छोटा नहीं बनाता। आज एक बार फिर कैसोवरी चिड़िया बहुत खुश थी। वह खुशी खुशी जंगल में वापस लौट गई। तो देखो, कैसोरी चिड़िया की तरह ही कई बार हम इंसान भी लो फील करने लगते हैं। हम सोचते हैं कि उसके पास ये है, उसके पास वो है, सब कितने लकी है एंड ऑल that. हमें कभी भी बेकार के टेंशन में नहीं पड़ना चाहिए। हर एक इंसान के अंदर क्वालिटी होती है, कोई ना कोई बात है जो उसे खास बनाती है। हाँ, हो सकता है कि वो पूरी दुनिया के लिए एक इंसान हो, लेकिन किसी एक के लिए वो पूरी दुनिया हो सकता है। इसलिए लाइफ को इम्पोर्टेंट समझिए और इस अमूल्य जीवन को positive thoughts का तोहफा दीजिए। यकीन जानिए, sakaratmk soch का ये एक तोहफा आपकी ज़िंदगी बदल देगा।